प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
27 मई बृहस्पतिवार, पहला पाठ प्रवक्ता ग्रंथ अध्याय 42 पद संख्याएँ 15 से 25 तक। अब मैं प्रभु के कार्यों का स्मरण करूँगा, मैंने जो देखा है उसका बखान करूँगा। प्रभु ने अपने शब्द द्वारा अपने कार्य संपन्न किए। सूर्य सब कुछ आलोकित करता है। समस्त सृष्टि प्रभु की महिमा से भरपूर है। स्वर्गदूतों को भी यह सामर्थ्य नहीं मिलता है कि वे उन सब महान कार्यों का बखान करें जिन्हें सर्वशक्तिमान प्रभु ने सुस्थिर कर दिया है, जिससे विश्वमंडल उसकी महिमा पर आधारित हो। वह समुद्र और मानव हृदय की थाह लेता और उनके सभी रहस्य जानता है, क्योंकि सर्वोच्च प्रभु सर्वज्ञ है और भविष्य भी उससे छिपा हुआ नहीं। वह भूत और भविष्य दोनों को प्रकाश में लाता और गूढ़मयतम रहस्यों को प्रकट कर देता है। वह हमारे सभी विचार जानता है, एक शब्द भी उससे छिपा हुआ नहीं रहता। उसकी प्रज्ञा के कार्य सुव्यवस्थित हैं, क्योंकि वह अनादि और अंत है।
उसमें ना तो कोई वृद्धि है और न कोई ह्रास, और उसे किसी परामर्शदाता की आवश्यकता नहीं। उसकी सृष्टि कितने रमणीय है, हम उसकी झलक मात्र देख पाते हैं। उसके समस्त कार्य अनुप्रमाणित और चिरस्थायी हैं। उसने जो कुछ बनाया है वह उसका उद्देश्य पूरा करता है। सब चीज़ें दो दो प्रकार की होती हैं, एक दूसरे के ठीक विपरीत। उसने जो कुछ भी व्यर्थ नहीं बनाया, वे एक दूसरे की कमी पूरी करती है। प्रभु की महिमा देखते रहने पर कौन उदासीन होगा? यह प्रभु की वाणी है।
संत मार्कुस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 10 पद संख्या 46 से 52 तक। जब यीशु अपने शिष्यों तथा एक विशाल जनसमूह के साथ जरीको से निकल रहे थे तो तिमेयुस का बेटा बारतिमेयुस एक अंधा भिखारी सड़क के किनारे बैठा हुआ था। जब उसे पता चला कि ये यीशु नासरी है तो वह पुकार पुकार कर कहने लगा, ये यीशु दाऊद के पुत्र, मुझ पर दया कीजिए। बहुत से लोग उसे चुप करने के लिए डांटते थे, किंतु वह और भी जोर से पुकारता रहा, दाऊद के पुत्र, मुझ पर दया कीजिए। यीशु ने रुक कर कहा, उसे बुलाओ। लोगों ने यह कहकर अंधे को बुलाया, ढारस रखो, उठो, वह तुम्हें बुला रहे हैं। वह अपनी चादर फेंक कर उछल पड़ा और यीशु के पास आया। यीशु ने उससे पूछा, क्या चाहते हो, मैं तुम्हारे लिए क्या करूं? अंधे ने उत्तर दिया, गुरुवर, मैं फिर देख सकूं। यीशु ने उससे कहा, जाओ, तुम्हारे विश्वास ने तुम्हारा उद्धार किया है। और वह उसी क्षण देखने लगा और मार्ग में यीशु के पीछे हो लिया।
यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। प्यारे भाई और बहनों, आज का प्रथम पाठ प्रवक्ता ग्रंथ से हमने सुना है। प्रवक्ता ग्रंथ यीशु के पूर्व लगभग 200 वर्ष पहले लिखे गए हैं। उसमें नैतिक और दार्शनिक बातों पर विचार विमर्श किया गया। और आज के पाठ में हम सुनते हैं, प्रभु की सृष्टि उसकी महिमा से भरपूर है। हम एक ऐसा दुनिया में रहते हैं, लोग सोचते हैं कि ईश्वर नहीं है, और जो ईश्वर के मानते हैं उन लोगों को लोग अंधविश्वासी बोलते हैं। बहुत ऐसे लोग हैं, कहता है कि शास्त्र है, शास्त्र सब कुछ है, शास्त्र हमें मार्गदर्शन करेगा। पवित्र बाइबल पढ़ने पर हमें पता चलता है कि बाइबल ये सब बातों को जानता है। हम मनुष्य ईश्वर की सृष्टि है और बाइबल कहता है आकाश ईश्वर की महिमा बखानता है। शास्त्र 19 पद संख्या 1 में हम पढ़ते हैं, आकाश ईश्वर की महिमा बखानता है, तारामंडल उसका सामर्थ्य प्रकट करता है। और शास्त्र 95 में हम पढ़ते हैं पद संख्या 4 और 5 में, वह पृथ्वी की गहराइयों को अपने हाथ से संभालता है, पर्वतों के शिखर उसी के हैं, समुद्र और पृथ्वी, जल और थल सब उनके बनाए हुए हैं और उसी के हैं। इस सारी सृष्टि हमसे माँगता है कि इसका सृष्टिकर्ता कौन है। इस पृथ्वी जिस, जिसको हम अपना घर मानते हैं, मनुष्य का ये घर है, ये पृथ्वी। ये पृथ्वी एक छोटा ग्रह है, यदि भी ये बहुत विशाल है। समुद्र की गहराइयों को भी हम सोचते बहुत अगाध है, परंतु ये समुद्र भी इस पृथ्वी का एक हिस्सा है, एक छोटा एक ग्रह है। और एक ग्रह सौर मंडल का एक हिस्सा है, एक ग्रह है। और सौर मंडल का केंद्र बिंदु सूर्य है और सूर्य को परिक्रमा करने वाले ग्रहों में से एक है पृथ्वी। और यदि हम देखते हैं सौर को, ये ये सूर्य को, सूर्य एक नक्षत्र मात्र है। सूर्य के बराबर हजारों लाखों नक्षत्र और है। जो विश्व ब्रह्मांड को हम देखते हैं, इतना विशाल, इतना विशाल, इतना विशाल, ये ब्रह्मांड बढ़ता रहता है। इतने हजारों की गैलेक्सी इस ब्रह्मांड में है। इसका ये सब फाइनाइट है और इसका एक जिम्मेदार निर्माण करता है, हम उसको ईश्वर कहते हैं। वो ईश्वर किसी चीज से इस पृथ्वी का निर्माण नहीं कर सकता, क्योंकि सब चीज उन्हीं से आया है। इसलिए धर्म ग्रंथ कहते वो शब्द मात्र से पृथ्वी का निर्माण किया। इतना महान विशाल ब्रह्मांड का निर्माण शब्द मात्र से किया है। हमारी बुद्धि मिट्टी की बुद्धि है, हम मिट्टी से बना हुआ है। आप मिट्टी का परिणाम से परिणाम से हमारी बुद्धि का विकास हुआ, बुद्धि का विकास हुआ, इसलिए हम बहुत कुछ समझ सकते हैं, परंतु अभी भी सब कुछ नहीं समझते हैं। ये बुद्धि सीमित रहता है। हम इस दुनिया में देखते हैं सूर्य पूरा सृष्टि मंडल को जितना व्यवस्था है उसमें है और उतना सामंजस्य है। ये हमारे बुद्धि के परे है। एक समय ऐसा था मानव नहीं थे और कोई सृष्टि में कोई जीव नहीं था, परंतु वो परमात्मा थे। और जब समय आएगा सब कुछ खत्म होगा, फिर भी वो परमात्मा रहेगा। हमारी बुद्धि उस परमात्मा की ओर हमें दर्शाना चाहते हैं, परंतु हम तैयार होना चाहिए। ये नहीं सोचे कि हम सब कुछ जानते हैं, साइंटिफिक डिस्कवरीज करते हैं। ये सब सीमित रहता है। ये सब प्रकृति में निहित बातों को समझते हैं, समझाते भी हैं और नए नया जो आविष्कार करते हैं वो सब प्रकृति में निहित है। और उसको समझने पर हम सोचे हमने बड़ा कार्य किया। सब कुछ प्रभु ने उस इस प्रकृति पर निहित रूप से डाल दिया है। अन्वेषण करते हुए हम उसको खोजते हुए निकलते निकालते हैं, वो हमारा अचीवमेंट बोलते हैं, परंतु हम इसको कभी पूरा नहीं कर पाएगा, क्योंकि सृष्टिकर्ता हमसे महान है। ये प्रवक्ता ग्रंथ इसी से कहते हैं, ईश्वर सब बातों को जानता है, शब्द मात्र से दुनिया को बनाया और समुद्र को गहराई को भी जानता है और हमारे दिल की बात को भी जानता है। जैसे शास्त्रकार उनतालीस में कहता है, हे प्रभु, मेरे लिए तेरे विचार कितना दुर्बोध है, उनकी संख्या कितनी अपार है। यदि मैं उन्हें गिनना चाहूँ तो मैं बालू के कणों से भी अधिक है। यदि मैं उन्हें पूरा गिन पाऊँ तब भी मैं घाटे में होऊंगा। यही ईश्वर, शक्तिशाली ईश्वर, जो शब्द मात्र से इस दुनिया का बनाया है, वो हमारा पिता है। उनको हम पिता बुलाकर प्रार्थना कर सकते हैं। हम उनकी छत्र छाया में रहते हैं, वो हमें संभालते हैं। हम जानते हैं हम सब मिट्टी के हैं, इसलिए हमें इस दुनिया में रहने का समय सीमित रहता है। ईश्वर को नहीं जानने वाले और ईश्वर को समझने वाले दोनों भी दुनिया से निकल जाएंगे, परंतु ईश्वर को जानने वाले, प्रेम करने वाले, वो परमात्मा से मुलाकात करेंगे और उनको प्राप्त करना अपने जीवन का वो लक्ष्य समझते हैं, वो संतुष्ट रहता है। आइए हम भी इस दुनिया में हमारे सीमित समय के अनुसार हम उस परम पिता की खोज में लगे रहे। आज के सुसमाचार में हम पढ़ते हैं, यीशु जेरूसलम जा रहे हैं, रास्ते में वो जेरिको नगर में प्रवेश किया है। अभी जेरूसलम जेरिको से बाहर निकलते वक्त एक बड़ी भीड़ यीशु के साथ है और यीशु जेरिको के नगर में एक आदमी बैठा था जिसका नाम बार्तिमियुस है। वो अंधा था। भीख मांग के जीना एक प्रकार के हमारे लिए संकट के समय में हम भीख मांगने के लिए जाते हैं। ऐसा ही एक व्यक्ति है, वो अंधा व्यक्ति। हे यीशु दाऊद के पुत्र, मुझ पर दया कीजिए। बहुत लोगों ने उसको चुप रखने के लिए कहा। कभी-कभी हम ऐसे हैं जो दबे हुए हैं, जो पेरीफेरी में रहते हैं, मलिन बस्ती में रहते हैं, मलिन कपड़ा पहनते हैं, ऐसे लोगों को हम चुप करवाना चाहते हैं, उनको अवसर नहीं देना चाहते हैं। समाज में उसको नीचा समझते हैं। शायद ये व्यक्ति के साथ भी ऐसा हुआ, लोग उनसे कहा चुप रहो, परंतु यीशु ने उसको देख लिया था। यीशु ने उनको देख लिया और कहा उनको आने दो। जो उसको यीशु के पास आने मना करते रहे, ऐसे लोग उस व्यक्ति को यीशु के पास लाता है। हम भी कभी कभी लोगों को यीशु के पास जाने से रोक देते हैं। हमारे कई भक्त कहते हैं, घर वाले मना करते हैं यीशु के पास जाना। बहुत कोई ऐसे हैं यीशु को जानने के बाद दूसरों को देने में सुस्ती दिखाते हैं।
यीशु के जानने के बाद हम जानते हैं आंद्रू जो एक दिन जोहन का शिष्य था, परंतु एक दिन यीशु के पास जाकर रह गया और आकर अपने भाई से कहा, पेत्रुस से कहा, मैं हमने मसीह को पाया है, आप भी जाकर देखिए। फिलिप्पी ने यही कहा अपने दोस्त नथानिएल के पास जाकर कहा, हमने मसीह को देखा है, आप ही जाकर देखिए। बहुत लोग ऐसे हैं जो यीशु के पास आने के बाद यीशु को लोगों को दे देते हैं, आप भी जाकर देखिए, यीशु से मिलिए। हमारा यही ड्यूटी होता है, हमने जो प्रभु से पाया है हम दूसरों को भी दे दे। ये अंधे को दृष्टि मिला यीशु के पास आने से। वो उनको केवल अपनी शारीरिक की दृष्टि नहीं है, उनको आध्यात्मिक दृष्टि भी मिला। इसलिए उसने बुलाया भी है कि प्रभु दाऊद के पुत्र, ये दाऊद का पुत्र कहते हैं मसीह, क्योंकि यहूदियों की परंपरा के अनुसार मसीह आएँगे दाऊद के गोत्र में, और दाऊद के पुत्र के एक मैंने ये मसीह का एक दूसरा पर्याय होता है, आने वाला मुक्तिदाता। जब यीशु यरूशलेम नगर में प्रवेश किए थे होसाने के दिन, यहूदियों के बच्चों ने उनके लिए कहा, दाऊद के पुत्र को होसाना। यीशु के लिए होसाना का गीत गाने वाले ये समझते थे कि वो दाऊद का पुत्र है, मसीह है, हमारा मुक्तिदाता है। इस व्यक्ति ने भी ये समझ लिया था, अंधा होने पर भी उसने समझा कि ये यीशु संसार का मुक्तिदाता है। प्रभु ने उनसे पूछा, तुम क्या चाहते हो? वो कहते हैं, प्रभु हमको देखने की शक्ति दीजिए। प्रभु ने कहा, तुम्हारा विश्वास ने तुम्हें दृष्टिदान किया, तुम्हारा उद्धार किया है। हम भी यही प्रार्थना करें। हम भी कभी कभी अंधकार में रहते हैं, अपनी घमंड के कारण अंधकार। कुछ लोग ऐसे हैं कि पूर्वाग्रह के कारण अंधकार में रहते हैं। दूसरों को हम नीचे की दृष्टि से देखते, सब लोगों को यीशु की दृष्टि से देखना और उनका सम्मान करना ये विश्वास का एक हिस्सा है। यीशु के पास आने से हम बंधनों से मुक्त हो जाते हैं, हमारे अवगुणों से मुक्त हो जाते हैं। आइए हम भी अपना प्रभु पर विश्वास रखते हुए हम प्रार्थना करें। हे पिता, तूने सारी सृष्टि हमारे लिए बनाया है। जैसे शास्त्र कहता है, ईश्वर ने मनुष्य को स्वर्गदूतों से छोटा बनाया, स्वर्गदूतों के बराबर बनाया था। हे प्रभु, हम कुछ सीमित समय के लिए दुनिया में रहते हैं। इस सीम-, सीमित समय के अंदर हम तुझे अधिक से अधिक जाने, अधिक अधिक प्यार करें, तेरी महत्व को हम समझ ले।
ये पिता, जैसे आज के सुसमाचार में हमने सुना है, यीशु ने अंधे भिखारी पर दया किया, हम भी दूसरों को, विशेष करके हमारे समाज में जितने भी लोग दबे हुए हैं, उनको ऊपर उठाने के लिए, उनको ज्योति दिलाने के लिए, उनके जो समस्याओं को सुलझाने के लिए हम प्रयत्नशील बने। पिता, ये पिता, तू सबों का ईश्वर है। तू तुझे मानने वालों को और तेरा तिरस्कार करने वालों को, दोनों को प्यार करते हैं। जैसे प्रभु यीशु ने कहा, तुम्हारा स्वर्गीय पिता भले और बुरे दोनों पर अपना सूरज उगाते हैं और दोनों को अपना बारिश प्रदान करते हैं। हे पिता, तेरी महिमा हो, तेरी आराधना हो। ये प्रार्थना हम करते हैं हमारे प्रभु क्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।